दोस्तों मेरा Profit हुआ है 287 का, बट शाम को जब कॉन्टैक्ट नोट बन के आता है तो उसमें मुझे मैसेज आता है कि आपको सौ रुपये डेबिट होने वाले हैं, मतलब आपको Loss हुआ है। तो ऐसा क्यों होता है दोस्तों? बहुत लोगों के मुझे मैसेज आते हैं कि सर मुझे Profit हुआ है, मैंने ट्रेडिंग किया बट मुझे Profit हुआ, बट शाम को जब देखा तो मैसेज आया कि आपके इतने डेबिट होने वाले हैं पैसे या डेबिट हो चुके हैं, कॉन्टैक्ट नोट में भी नेगेटिव नज़र आता है। तो दोस्तों ऐसा क्यों होता है? ऐसा सबके साथ होता है दोस्तों। जो लोग बिगिनर्स हैं, जो अभी अभी मार्केट में आए हैं या कई दिन से ट्रेडिंग कर रहे हैं, बट वो छोटे Profit के लिए आते हैं, सौ से पाँच सौ रुपये Profit के लिए, बट एट द एंड उन्हें Loss होता है Profit में होने के बाद। तो ऐसा क्यों होता है, ये रीज़न दोस्तों हम देखने वाले हैं, इस वीडियो में बने रहिए। और साथ में हम ये भी देखेंगे अगर आप सौ से हज़ार रुपये कमाने के लिए आए तो आप अपनी एक्यूरेसी कैसे बढ़ा सकते हैं और जो जो गलतियां आप करते हैं अगर आप उन्हें कम कर दें तो आप एट द एंड फाइनल कुछ Profit लेके जा सकते हैं। तो दोस्तों बने रहिए। दोस्तों जैसा कि मेरा Profit नज़र आ रहा है 287 का, सबको पता होगा कि अगर आपका जैसे zerodha में अकाउंट है या Upstox में अकाउंट है या किसी और ब्रोकर के साथ अकाउंट है, तो अगर आप ऑप्शन में ट्रेड करते हैं तो अगर आप खाली एक लॉट, मैं एक लॉट की बात कर रहा हूँ, खाली अगर आप एक लॉट चाहे निफ्टी का हो चाहे बैंक निफ्टी का हो चाहे फिर निफ्टी का हो, अगर आप एक लॉट में ही ट्रेड करते हैं तो बाय और सेल करने में ही आपके 50 से 60 रुपये दोस्तों लग जाते हैं। मतलब अगर हम मैक्सिमम मान के चलें 50 एवरेज ले लेते हैं, 50 रुपीज़ लगते हैं मान लो। तो अगर आप एक लॉट को बाय और सेल करते हैं तो उस केस में आपको 50 रुपये चार्जेस देने होते हैं, ठीक है। बट आपने क्या किया, आप हैं बिगनर्स और आप उछल कूद बहुत ज़्यादा करते हैं, जैसे कि सभी करते हैं, ऑप्शन वाला अधिकतर ये करता है। आपने बाई किया सेल किया, बाई किया सेल किया, आपने ले लिया पाँच ट्रेड, पाँच ट्रेड हो गए बाई सेल के, तो टोटल पाँच ट्रेड में दोस्तों आपके यहाँ लग गए ढाई सौ रुपये, इससे ज़्यादा ही लगेगा बट फिर भी आपके ढाई सौ रुपये लग गए। बट एट द एंड आपका Profit में था 287 और ढाई सौ रुपये आपके चार्जेस में चले गए ब्रोकेज में, तो आपको कितना Profit हुआ, मात्र सैंतीस रुपये। अगर आपने पाँच से ज़्यादा ट्रेड ले लिए हैं, मान लेते हैं दस ट्रेड ले लिए हैं, तो उस केस में आपके पाँच सौ रुपये तो ब्रोकेज में ही चले गए, तो आपको Profit कहाँ होगा, आपको Loss होगा। तो इसलिए जब आप मल्टीपल ट्रेड लेते हैं, छोटे-छोटे Profit में एग्जिट कर जाते हैं, तो दोस्तों एट द एंड में क्या होता है कि आपको Loss होता है। जो लोग कमेंट्स करके बोलते हैं ना सर मैं तो Profit में निकला था बट मुझे Loss हो गया, तो वो यही रीज़न है अधिकतर। आपने ले लिए पाँच ट्रेड बट आपको जो छोटा सा Profit दिख रहा था स्क्रीन पे सौ रुपये का, तो ब्रोकेज भी तो देना है। और जब मल्टीपल ट्रेड होते हैं, एस टी टी लगता है, बहुत अदर चार्जेस लगते हैं, तो ये पचास रुपये ज़्यादा ही हो जाता है, सिक्सटी। अगर आपने कोई कॉल ले रखा है या कोई पुट ले रखा है जिसका स्ट्राइक प्राइस 500 का है या मतलब वैल्यू प्रीमियम 400 का है, तो उस केस में आपको सिक्सटी रुपीज़ लगने ही लगने। अगर आपने गलती से टू लॉट ले लिए, तीन लॉट ले लिए, तो उसमें और ज़्यादा पैसे दिल लगेंगे। तो मैं तो एक लॉट की बात कर रहा हूँ, तो इसलिए आपका ज़्यादा यहाँ चार्जेस कट जाते हैं और आपको Loss हो जाता है। तो अगर आप 100 से 200, 300, 400, 500 रुपये ही कमाना चाहते हैं तो दोस्तों ऐसा कीजिए, गलती मत कीजिए, मल्टीपल ट्रेड नहीं लीजिए, मैक्सिमम एक से दो ट्रेड लीजिए। आपको पता रहना चाहिए कि अगर मैंने एक ट्रेड ले लिया है तो मेरे पचास रुपये ब्रोकेज में जाएंगे। साथ के साथ कैलकुलेट कर रहा हूँ कि मुझे कितना Profit होगा, एटलीस्ट पता होना चाहिए। तो कम से कम ट्रेड लीजिए, एक या दो ट्रेड लीजिए, तभी आप यहाँ छोटा सा Profit लेके जा सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं हम उन गलतियों की जो आप मैक्सिमम गलतियाँ करते हैं जिसकी वजह से आपको Profit भी होता है बट हम घर पे Loss ही लेके जाते हैं। तो दोस्तों हम सबसे पहले पहला देख लेते हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि आप कम से कम ट्रेड लें, मतलब एक दिन में है आप एक या दो ट्रेड ही लें। अगर आप एक या दो ट्रेड लेंगे तो आपके मैक्सिमम चांस हो जाते हैं कि आप कुछ ना कुछ Profit लेके जाएंगे। अगर आपके दोनों ही में Loss होता है तो Loss होगा, अगर आप एक भी Profit में आ गया तो एटलीस्ट आप Profit में जाएंगे, ठीक है। दूसरा दोस्तों, दूसरा है मेन कि सेटअप। दोस्तों बहुत जो beginners हैं वो अधिकतर सेटअप के पीछे भागते हैं कि हमें एक अच्छा सेटअप मिल जाए और हम एक अच्छा खासा Profit दोस्तों घर लेके जा सकें। तो क्या सेटअप ज़रूरी है? सेटअप बिल्कुल ज़रूरी है, पर क्या आपको अपने सेटअप पे विश्वास है? क्योंकि दोस्तों जितने भी सेटअप है ना सारे चलते हैं, पर डेली नहीं चलता वो सेटअप। वो डेली नहीं चलेगा, वो किसी दिन आपको Loss देगा। जिस दिन Loss देगा उस सेटअप से आपका विश्वास चला जाएगा। तो आपको अपने सेटअप पे विश्वास रखना चाहिए, चाहे कैसा भी सेटअप आप यूज़ करते हो, चाहे आप कैंडल स्टिक का कोई पैटर्न यूज़ करते हो सेटअप के लिए, चाहे आप बॉलिंजर बैंड यूज़ करते हो, चाहे आप वीवैप यूज़ करते हो, चाहे आप सुपर ट्रेंड यूज़ करते हो, या कोई अदर इंडिकेटर यूज़ करते हो, या कुछ और भी मेथड आप यूज़ करते हो, बट सारे सेटअप चलते हैं। यूट्यूब पे बहुत सारे सेटअप हैं, बट सारे चलते हैं, बट हमें विश्वास नहीं होता। किसी एक सेटअप में आपको मास्टरी करनी है तभी जाके आप पैसे को अर्न कर पाएंगे। वो ज़रूरी नहीं डेली चलेगा, जिस दिन चलेगा उस दिन आपको Profit दे के जाएगा, बट आपको अपने सेटअप पे विश्वास होना चाहिए, उसका बैक टेस्ट करना चाहिए, तभी आप ऐसा कर पाएंगे। फ़िलहाल ये दूसरा जो पॉइंट था, आपको अपने सेटअप पता होना चाहिए कि मुझे किस सेटअप से ट्रेड लेना है। और दोस्तों तीसरा है कि आपको मॉर्निंग में ट्रेड नहीं लेना बिल्कुल। मार्केट के खुलते ही जैसे नौ पंद्रह पे खुला और आपने नौ पंद्रह पे ही ट्रेड ले लिया तो मैक्सिमम चांस है आप Loss ही बुक करेंगे, क्योंकि हो सकता है दस में से आपको दो दिन Profit हो जाए बट आठ दिन आपको Loss ही होना है। ये जस्ट एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ मैं, ठीक है। या तो आप बहुत एक्सपीरियंस वाले हैं कि आप मॉर्निंग को ट्रेड कर सकते हैं, अदरवाइज़ दोस्तों आपके लिए सबसे बढ़िया है कि आप आइए बारह बजे के बाद, और ईज़िली दो ट्रेड लीजिए, आपको पक्का profit होगा। और आप अपने सेटअप के अकॉर्डिंग ट्रेड करेंगे तो बिल्कुल आपको profit हो जाएगा। तो आप अपना टाइमिंग देखिए कि आप किस बेस्ट टाइमिंग में ट्रेड करते हैं और आपको profit होता है। चाहे आप चाहे आप दस बजे के बात करते हो, चाहे आप बारह बजे के बात करते हो, चाहे आप दो बजे के बात करते हो, तो उसे देखिए कि आप कहाँ पर ट्रेड लेते हैं और आपको profit होता है। अगर आप नाइन फिफ्टीन से दस बजे के बीच ट्रेड करेंगे तो एटलीस्ट मैक्सिमम चांस होते हैं आपके Loss के। और दोस्तों चौथा है रिस्क एंड रिवार्ड। ये आपको पता होना चाहिए कि मैं आज का कितना Loss ले सकता हूँ और कितने profit पे मुझे निकलना है। तो ये आपको पहले से पता होना चाहिए कि मेरा मैक्सिमम रिस्क कितना है और मैं कितने ट्रेड लेने वाला हूँ या मेरा लॉट साइज क्या होने वाला है। तो दोस्तों रिस्क एंड रिवार्ड आपका मेंटेन रहना चाहिए, तभी आप यहाँ कंटिन्यू कर सकते हैं। और दोस्तों लास्ट हम देखेंगे फाइव जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो आपके हैं रूल्स। आपको अपने रूल्स बनाने होंगे तभी आप यहाँ टिके रह पाएंगे कि आपको अपने रूल्स पे बिल्कुल डिसिप्लिन में रहना है। अगर आपका डिसिप्लिन यहाँ ब्रेक हो जाता है ना तो आपका सब ब्रेक हो जाएगा, मतलब सब ख़त्म हो जाएगा, आपका पैसा भी चला जाएगा, आपका मेंटल जो पीस है वो भी चला जाएगा और आपको शेयर मार्केट से विश्वास भी आपको उठ जाएगा। तो अगर आप डिसिप्लिन में रहेंगे कि मुझे एक ट्रेड लेना है तो मैं एक ही ट्रेड लूँगा, मुझे दो ट्रेड लेने हैं तो मुझे दो ट्रेड लेने हैं, मेरा आज Loss हो गया तो मैं यहाँ से स्क्रीन बंद कर दूंगा, मैं ट्रेड नहीं लूँगा, या मुझे कब ट्रेड लेना है, किस टाइमिंग पे ट्रेड लेना है, किस दिन ट्रेड नहीं लेना है, कितने लॉट में ट्रेड लेना है, तो सब आपका डिसिप्लिन होना चाहिए, सारे रूल्स लिखे होने चाहिए कि मुझे एटलीस्ट जहाँ मुझे ट्रेड लेना है कि या मैं ये सेटअप यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे यहीं ट्रेड लेना है, मुझे उछल कूद नहीं करनी है। तो उस केस में दोस्तों अगर आप अपने रूल्स को फॉलो करेंगे तो बिल्कुल आप सक्सेस हो जाएंगे। ये बिल्कुल एक्सपीरियंस है और आपको कंटिन्यू यहाँ सीखना है इस मार्केट में। अगर आप बिना सीखे ट्रेडिंग करेंगे तो एक दो दिन ही आप profit में रह पाएंगे, अदरवाइज़ आप यहाँ मनी को लूज़ करते रहेंगे और इस शेयर मार्केट से आप बाहर हो जाएंगे। तो दोस्तों अगर आप beginners हैं तो आप ये जो फाइव रूल्स हैं ना, थोड़ा भी आपने फॉलो कर लिया तो बहुत कुछ आप अर्न कर पाएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो, और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है। अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।